Hello friends, welcome back to my channel. तो मैं हूं प्रीति गुप्ता और मेरे चैनल Priti creation में आज आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। टॉपिक देखकर आपको समझ आ ही गया होगा कि आज हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। हमारा आज का टॉपिक है कि रात को सोते समय कच्चा दूध और alovera gel लगाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आधी अधूरी जानकारी कभी भी पूरा फ़ायदा नहीं पहुंचाती। आज मैं आपको दोनों चीज़ों के बेनिफिट बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, बगल में बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोस आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन के थ्रू पहुंचे। क्योंकि मेरे इस चैनल पर सुबह से लेकर शाम तक हम महिलाओं को जो भी प्रॉब्लम्स या समस्याएं आती है सारे वीडियोस अपलोड होते हैं। मेरे ब्यूटी पार्लर्स के भी वीडियो इस चैनल पर अपलोड होते रहते हैं। घरेलू नुस्खों से रिलेटेड वीडियो भी इस पर अपलोड होते रहते हैं, घरेलू बीमारियों से रिलेटेड नुस्खे भी इस पर अपलोड होते रहते हैं, ब्यूटी टिप्स के वीडियो भी इस पर अपलोड रहते हैं। तो आइए हम इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप बात करते हैं हम कच्चे दूध की। सबसे पहले बात होगी कच्चे दूध की। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि कच्चा दूध हमें रात को सोते समय अपने चेहरे पर क्यों लगाना चाहिए और कच्चे दूध के ऐसे क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है और ये आप सभी जानते हैं और नहीं भी जानते हो तो मैं बता दूं कि कच्चा दूध हमारी स्किन को क्लीन करता है और ये स्किन टोनर का काम करता है एक तरीके से। जब आप कच्चे दूध को अपने फेस पर पूरी तरह से लगाकर मालिश करेंगे दो से तीन मिनट या फिर उसकी जगह मलाई लेके मालिश करेंगे दो से तीन मिनट, तो ये आपकी स्किन के पोर्स को ओपन कर देगा। और रात ही एक ऐसी ऐसा समय होता है जब हमारी स्किन रिपेयर होती है, जनरेट होती है। तो आपको क्या करना है, कच्चे दूध से अपने फेस की अच्छे से मालिश कर लेनी है, फेस, गर्दन एरिया अच्छे से मालिश कर लेनी है, जिससे क्या होगा आपकी स्किन के पोर्स पूरे ओपन हो जाएंगे और स्किन के पोर्स के अंदर तक के सारा मैल, डर्ट, पॉल्यूशन पूरी तरह से निकल जाएगा। अगर आपको पिंपल है, अगर आपको झाइयाँ हैं, मिट नहीं रही है, तो ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा, क्योंकि जब आपके पोर्स ओपन होंगे तो आपकी स्किन की जो दिन भर की गंदगी होती है वो पूरी बाहर निकल जाएगी। आप फिर उसे वॉश कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है और ये हमारी स्किन में टोनर की तरह काम करता है। जब आप कच्चे दूध की अच्छी तरह अपने फेस पर मालिश करते हैं तो पोर्स अंदर तक ओपन हो जाते हैं और अंदर तक जब पोर्स ओपन हो जाते हैं फिर आप नॉर्मल वाटर से अपने चेहरे को वॉश करते हैं तो जो हमारे चेहरे के अंदर तक की जो गंदगी होती है, डर्ट, मेल, पॉल्यूशन, पसीने के कारण दिन भर जो भी गंदगी हमारे चेहरे के अंदर चले जाती है वो सारी चेहरे के अंदर तक से बाहर आ जाती है दोस्तों। उसके बाद हमें हमारे फेस पर जैसे ही हमने दूध से हमारे फेस को क्लीन कर लिया, दो मिनट, तीन मिनट का रेस्ट देना है। उसके जस्ट बाद आपको एलोवेरा जेल अपने फेस पर एज अ लोशन लगाना है। आपको बता दूं मैं, आपके पास अगर फ्रेश एलोवेरा लीव है तो आप फ्रेश एलोवेरा लीव का उपयोग करें, क्योंकि फ्रेश एलोवेरा जो होता है वो आपको इंस्टेंट रिज़ल्ट देता है। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा नहीं है तो आप पतंजलि का एलोवेरा जेल यूज़ करें। मेरे पास यहाँ पर बहुत बड़ा पैक है एलोवेरा जेल का जो मैं आपको बता रही हूँ। इसे आप थर्ड थर्ड कॉपी प्रोडक्ट बोल सकते हैं, लेकिन आपको इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए तो आप फ्रेश एलोवेरा जेल लें और या तो फिर पतंजलि का एलोवेरा जेल रहे। अब मैं आपको बता दूं कि एलोवेरा जेल क्या काम करेगा हमारे फेस पर। हमने हमारे पोर्स ओपन किए थे, एलोवेरा जेल हमारी स्किन पर हम लगा लेंगे, वो स्किन के अंदर तक जाएगा, हमारी स्किन से पिंपल्स हटाएगा, दाग धब्बे हटाने में मदद करेगा, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम्स को दूर करेगा, रिंकल्स की प्रॉब्लम को दूर करेगा। हमारी स्किन में और भी जो जो परेशानियां हैं, कम उम्र में बुढ़ापा नज़र आने लगा है, हमारी स्किन जवां नहीं दिखाई दे रही है, हमारी स्किन फ्लॉलेस नहीं दिखाई दे रही है, हमारी स्किन मरी मरी बुझी बुझी दिखाई देती है, तो एलोवेरा जेल जो है ना पोर्स के अंदर तक जाकर आपकी स्किन में एक निखार लाएगा, आपकी स्किन को चमकदार बनाएगा, आपकी स्किन को शाइनी करेगा, आपका चेहरा चमक उठेगा। एलोवेरा जेल के उपयोग से आपकी स्किन सुंदर, चमकदार, शाइनी होगी, पिंपल सारे मिट जाएंगे, एक्ने की प्रॉब्लम रिमूव हो जाएगी, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम रिमूव हो जाएगी। साथ ही साथ अगर आपको बहुत ज़्यादा पसीना आता है वो प्रॉब्लम्स भी धीरे धीरे रिमूव हो जाएगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा झाइयाँ हैं, बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है तो वो प्रॉब्लम्स भी धीरे धीरे रिमूव हो जाएगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसे एक महीना उपयोग कर अनुभव कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा।